सुआ गते दोस्तो एक बार फिर से दोस्तो वर्दिकी के टीम को मिल गया है दूसरा हला दिक पाणिया दोस्तो जो अगले समय आई पी एल में खेल सकता है दोस्तो ये तुफानी क्रिकेटर का बैटिंग के चलते काल सोयाद मुस्ताकाली डॉपी में तामिल नालू टीम को बह करता हूँ 90% हारा हुआ मैस को इस अंदाज में इस तुफानी क्रिकेटर ने बैटिंग करके टीम को बिजेता बना दिया है तो दोस्तो वीडियो शुरू से लगे आन तक जरूर दोस्तो कल सोयाद मुस्ताकाली डॉपी में एक महत्वपुन क्वाटर फाइनल मुकाबला ख से ज्यादा 40 रानों की जोगदान निभाये थे हाला कि दोस्तो तामिल नारू टीम का पहले तीन विकेट के बल दस रान पे ही गीर गया था तो दोस्तो बहुत ही मुश्किल में फसे तामिल नारू टीम का कप्तान दिनेश कार तिंग बैटिंग करने के लिए फिर से वो नि सकता है दोस्तों बता दू जब 19 रन पे 4 विकेट गिर जाता है तो दोस्तो 135 रान भी 200 रान जैसा ही नजार आते है क्योंकि दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा विकेट गिरने पर टीम ऑल लाउट होने का चांसे बढ़ जाता है दूसरे थोर से दोस्तों केबल 9 ओवर में होते हैं बता दोस्तों बाबा अपर जीत इस मैस में 45 गिंदों का सामना करते हुए 52 रानों का पारी खेला तो दोस्तों अंतीम कुछ ओवर में शारुखान ने बहुती आतरशी बैट टिंकर डाला जीनों ने दोस्तों इस मैस में 5 चौके और 2 चौके जड़ जाड़ ले औ तो दोस्तों शारुखान एक बहुती अच्छे लेयर है जिनका उमर 25 साल है और बहुती आतरशी अंदाज में मैस फिनिश करना जानते है तो दोस्तों ये क्रिकेटर को IPL में मौका देनी चाहिए कि नहीं ये शारुखान का बैटिंग लेकर कई दिगज क्रिकेटर को लग रहा है ये तो अगला हर्दिक पंडिया है जो IPL में जो भी टिप पे जाएगा वह आतरशी बैटिंग करके अपने टीम को विजेता बना सकता है ऐसे मैं आप कॉमेंट करके बता सकते हैं इस दूफवानी क्रिकेटर को IPL में कौन जीटी में खेलना चाहिए जरूर अपना म किटर मांते हैं तो दोस्तो आपके लिए एक बहुत बड़े खुश्का भी इस वीडियो में इंतिजार कर रहा है दोस्तो वीडियो लास तक जरूर देखिए मैं आपको टोटल डेटल शेयर करूंगा दोस्तो इंगलाएंड और भारत के बीच में जो टेस्रिंकला शूरू है जहाँ पर लिए ने 532 रान बनाया है उनका टेस्ट में आउसाद 32 के पास है टेस्ट में उनका इस्टाइकर रेट 74 के पास है रजखिए ने टेस्ट में इससे पहले एक श्चाटक जड़ा है जहाँ हरदीक पाइंडियो ने 108 रानों का पारी खेला था इस दौरार हरदी पांच, आरद ररच वीकेट, अपने नम कर चुगे किया था दोस्तों हर्धिक पंड्यान इस से पहले सी लॉंक के खिलाब 10 एक में即ो यह 20 6 आफ 10 26 विए था दोस्तों उन्हों ने ये करना माद 2017 में किया था बता दो स्टों जरूरत पड़े तो इंग्लैंड के खिलाब हार्दिक पांडिया ने तूफानी बैटिंग करके सबका दिल जीत सकता है और राउंड हार्दिक पांडिया को फिर से हम इंग्लैंड के खिलाब देख सकते हैं जरूर आप कॉमेंट करके शेयर करिए और दोस्तो वारत और इंग्लैंड के बीश में जो पहले एस मैस केला जाएगा इस मैस में प्लेंग लेवेनकूस इस प्रकर हो सकते है जहाँ पे दोस्तो ओपेनर के रूप में यहाँ पे आपको रोही दिशर्मा और शुमन गिल होंगे मीडी लॉटर के बैट्समैन के रूप में दोस्तो यहाँ पे चेताशर, बुजारा, विराट कोली और अजिंग के रहाने होंगे तो दोस्तो विकेट की पर यहाँ पे रिशाप पन्ध होंगे दोस्तो ऑल राउंडर में यहाँ पे हारिदिक पंडिया होंगे दोस्तो साथ में यहाँ पे स्पिन ऑल राउंडर वशिंटन सुन्दर हो सकते हैं नहीं तो दोस्तो यहाँ पे रवी अशुईन को मौका मिलेगा जो बहुत अच्छे Allrounder का भूमी का निवाद है इनके अलबा दोस्तों First Baller में जस्पीद भूमरा और दोस्तों मुहमद सीराज हो सकते हैं तो दोस्तों कुछ इस प्रकार है वनतिक के टीम का प्लेइंग 11 और दोस्तों आप अगर कुछ चेंजेश चाते हैं जरूर कॉमेंट करके बताईएगा